नमस्कार, N B C चौबीस देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। देखिए, फर्स्ट फेज की बहाली के मद्देनजर देखते हुए bpsc ने देखा जाए तो पोर्टल खोला था। पोर्टल किस चीज का था, आपके मन में सवाल उठ रहा होगा, आपत्ति करने को लेकर। ऐसे में अभ्यर्थियों को यह साफ कहा गया था कि बारह तारीख लास्ट डेट है, जिन अभ्यर्थियों को आपत्ति दर्ज करना है वो जाकर दर्ज कर सकते हैं। ऐसे में यह भी बताया गया था कि किन अभ्यर्थियों के द्वारा आपत्ति दर्ज की जा सकती है। ऐसे में अब bpsc ने यह साफ कहा है कि चार सौ करीब देखा जाए तो उनासी अभ्यर्थियों ने गलत काम किया है, ऐसे में समय बर्बाद किया है आयोग का। देखिए, ऐसा bpsc के द्वारा कहीं ना कहीं बातें सामने निकल के आ रहा है। बताया जा रहा है कि बिहार में शिक्षक भर्ती परीक्षा का दूसरा चरण जारी है। ऐसे में इस बीच bpsc ने पहले चरण में जारी किए गए रिजल्ट को लेकर जिन भी अभ्यर्थियों को आपत्ति थी उनके लिए आपत्ति दर्ज करने के लिए पोर्टल उनतीस अक्टूबर से बारह नवंबर तक खोला था। ऐसे में इसमें आयोग को सत्रह सौ छप्पन आपत्तियां प्राप्त हुई थी। इसमें देखा जाए तो चार सौ करीब देखा जाए तो उनासी आपत्तियों को आयोग की ओर से गलत बताया गया। आयोग का समय खराब करने को लेकर अब इन चार सौ उनासी अभ्यर्थियों पर कार्रवाई हो सकती है, ऐसा कहा जा रहा है। आयोग ने इनसे अब तीस दिसंबर तक आपत्ति दर्ज करने को लेकर स्पष्टीकरण मांगा है। ऐसे में पूछा है कि स्पष्टीकरण दीजिए जिस तरीके से आपने आपत्ति की है। बताया चले आपको कि bpsc ने नोटिस जारी करते हुए लिखा है कि चार सौ करीब उनासी अभ्यर्थियों के द्वारा दर्ज कराए गए आपत्ति आयोग के शर्तों के अनुरूप है। ऐसे में देखा जाए तो उनकी ओर से आयोग के आदेश के उल्लंघन के साथ आयोग के बहुमूल्य समय को बर्बाद किया गया है। साथ ही आयोग पर अनावश्यक एवं तथ्यहीन आरोप लगाते हुए आयोग की छवि को धूमिल करने का भी प्रयास किया गया है, जिसके कारण से आयोग अब किसी भी तरह का कार्रवाई या फिर निर्णय लेने के लिए बाध्य हुआ है। हालांकि फिलहाल सभी अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि उन्हें अपने बचाव में यदि कुछ कहना है तो दिनांक तीस दिसंबर दो हज़ार तेईस के शाम पांच बजे तक वे अपना अपना स्पष्टीकरण आयोग के ईमेल आईडी यानी कि देखा जाए तो secretary dot B P S C dot B I H at rate N I C dot in पर जाकर देना सुनिश्चित किया जाएगा। ऐसे में स्पष्टीकरण प्राप्त नहीं होने पर यह समझा जाएगा कि आपको अपने बचाव में कुछ नहीं करना है। ऐसी स्थिति में आयोग आपके विरुद्ध निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होगा और कहीं ना कहीं आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। तो चार सौ करीब देखा जाए तो उनासी अभ्यर्थियों के ऊपर गाज गिरने जा रहा है। आयोग ने स्पष्टीकरण मांगा है। ऐसे में गंभीर आरोप लगाते हुए आयोग ने साफ कहा है कि करीब चार सौ उनासी अभ्यर्थियों ने देखा जाए तो गलत समय कहीं ना कहीं बर्बाद किया है। ऐसे में देखा जाए तो जिस तरीके से आयोग का बहुमूल्य समय होता है उसको बर्बाद करने की कोशिश की गई। स्पष्टीकरण तीस तारीख तक अगर नहीं देते हैं तो उन पर कार्रवाई की जाएगी। आयोग के द्वारा नोटिस जारी कर दिया गया है। अब देखने वाली बात यह होगी क्या कुछ होता है।